Hello दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी को हमारे चैनल पर। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आस्तीन पर डिजाइन बनाना बताऊंगी। तो देखिए दोस्तों, हमने पेस्टिंग पेपर लिया है डिजाइन बनाने के लिए, जो साढ़े चार इंच चौड़ा है और साढ़े पाँच इंच लंबाई में लिया है कट करके। अब इसे इस पेस्टिंग पेपर को एक बार लंबाई की तरफ से फोल्ड करना है और एक बार चौड़ाई की तरफ से फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से नाखून लगा करके प्रेस कर लेना है और इसके बाद इसमें पिनअप कर लेना है। पिनअप करते हुए अच्छी तरह से सेट कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, दो साइड ओपन साइड है और दो साइड फोल्डेड साइड है। तो फोल्डेड साइड की तरफ से देखिए एक तरफ से दो इंच पर मार्क करना है और एक साइड से वन इंच पर मार्क कर लेना है डिजाइन की कटिंग करने के लिए। इसके बाद देखिए इस तरह से बॉक्स बना लेना है और इसमें डिजाइन का शेप दे देना है। तो देखिए इस तरह से डिजाइन का शेप देना है। इसके बाद आधा इंच और मार्क करते हुए इस तरह से और एक बार निशान बना करके कटिंग कर लेना है डिजाइन की। तो देखिए फ्रेंड्स, पेस्टिंग पेपर पर हमारी डिजाइन की कटिंग हो गई है। कुछ इस तरह से इसका लुक आया है और इसी तरह से चार बना लेंगे कट करके और कपड़े पर रखते हुए आयरन की मदद से प्रेस कर लेना है। इसके बाद चारों तरफ से सिलाई लगा करके स्टिच कर लेना है इस तरह से चारों डिजाइन्स के ऊपर। देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक को इसे कट करके अलग कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक स्लीव्स में डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। तो डिज़ाइन बनाने के लिए दो हमने पेस्टिंग पेपर वाले पार्ट को ले लिया है और इसके सेंटर से फोल्ड करते हुए और निशान बना लेना है। और स्लीव्स में भी हमें सेंटर में एक सीधा निशान बना लेना है और देखिए हमें इस तरह से सेट करना है। स्लीव्स को हमने सीधा करके रखा है और डिजाइन्स को देखिए उल्टा करके रखते हुए और इस तरह से पिनअप करके सेट कर लिया है। अब हमें इस डिजाइन्स के जिस तरह से डिजाइन्स की कटिंग हुई है सेम उसी तरह से हमें डिजाइन्स के ऊपर स्लीव्स में सिलाई लगाना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने सिलाई लगाकर स्टिच कर लिया है। और दोस्तों अब हमें पिन को निकाल लेना है। अब हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए आधा इंच का मार्जिन कपड़ा छोड़ते हुए देखिए इस तरह से डिजाइन की कटिंग कर लेना है और इसमें छोटे छोटे कट लगा लेना है सिलाई को बचाते हुए। और देखिए फ्रेंड्स, हमने कट लगा लिया है छोटा छोटा और इसे देखिए इस तरह से अंदर के साइड फोल्ड कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी स्लीव्स में डिजाइन बनती है। अब देखिए इस डिजाइन्स के ऊपर एकदम किनारे पर चारों तरफ से सिलाई लगाकर स्टिच कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, जब तक हम सिलाई लगाते हैं तब तक हमारा वीडियो आप लोग को पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए फ्रेंड्स, ये हमने कपड़ा कट करके लिया है गोल्डन कलर का। अब हमें इस इसे देखिए इस तरह से सिलाई लगा लेना है और इसमें डिजाइन्स बनाना है। तो देखिए सुई और धागे की मदद से हमें सेंटर से डिजाइन बनाना है। तो देखिए इस तरह से डिजाइन बनाएंगे और देखिए अच्छी तरह से धागे को बांध लेना है डिजाइन्स में। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी डिजाइन बनकर आई है। अब हमें इसे यहाँ पर देखिए बीच सेंटर में, डिजाइन्स के बीच सेंटर में सेट करना है और सिलाई लगा लेना है। और फ्रेंड्स, इस ब्लाउज की कटिंग का वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। अगर आप कटिंग का वीडियो नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें डिजाइन्स के ऊपर सिलाई लगा लेना है। और तो देखिए इस तरह से डिजाइन हमारा बनकर आता है और इसी तरह से हम यहाँ पर भी सिलाई लगाकर ले लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने दोनों स्लीव्स में डिजाइन बना लिया है और इसके ऊपर से लेस भी स्टिच कर लिया है।
अब हमें यहाँ पर पाइपिंग लगाना है स्लीव्स के मोहरी के पास में। तो देखिए इस तरह से पाइपिंग लगाना है हमें। इस गोल्डन कपड़े को डबल फोल्ड करके एक बार सिलाई लगा लिए हैं। इसके बाद देखिए अंदर के साइड से इस तरह से मोड़ते हुए पाइपिंग निकालते हुए सिलाई लगा करके स्टिच कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी स्लीव्स की डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुकी है। हमारी ये डिज़ाइन कैसी लगी आप लोगों को? तो अगर डिज़ाइन अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।